मत्प्रदेश के समस्प्रदेश वासियों को मेरा नमश्कार। आप सभी को ये विदित है कि हम एक अत्यंत कर्थिन डौर से अभी गुजर रहे हैं। कोरोना वाइरस से निपटने के लिए मत्प्रदेश आशन दौरा आवश्यक कदम उठाए गए हैं। जिसके तहट मत्प्रदेश पुलिस अपनी जिम्मेदारियों का पालन लगातार कर रही है। देश एवं प्रदेश में चल रहे लौकडाउन को प्रभावी बनाए रखने के लिए आप सब का सयोग हमारे लिए अत्यंत आवशक है। इसके लिए राज सरकार दोरा जारी किये गए गए निर्देशों का पालन कड़ाई से करने के लिए मत्प्रदेश पुलिस के सभी अधिकारी एवं जवान मुस्तेदी से अपना कार कर रहे हैं। इस लॉकडाउन में किसी भी तरह के आवागमन पर जो रोक लगाई गई है उसका पालन भी पुलिस दोरा पूरी कड़ाई से कराया जा रहा है। प्रकार के प्रतिबंदों का जो की राजसरकार दोरा लगाए गए हैं कृपा करके पूरी तरह से पालन करें। कि लॉकडाउन के उलंगन के फलसरूप मत्प्रदेश में पुलिस दोरा अभी तक 99 प्रक्रण दर्ज किये गए हैं। जो की 69 रेक्तियों के खिलाफ हैं और साथ ही 207 वाहन भी जब्द किये जा चुके हैं। आप सबसे मेरा निवेदन है कि इस इस्तिती में आने से कृपया बचें। अनिता अग्रिम कानूनी कारवाई में परशानियां खड़ी होती हैं। आपकी जानकारी में मैं यह भी लाना चाहूँगा कि लॉकडाउन की अवदी में विबिन्द राज्यों से आने और जाने वाले वाहन जो की ट्रक या अन्ध्रगार के वाहन होते हैं। उनको सुचारों रूप से चलाने के लिए भी पुलिस प्रतिबद है। उनके आवागवन पे किसी तरह की रोक नहीं है। और इस तरह के इंस्ट्रक्शन्स, इसके बारे में इंस्ट्रक्शन्स सभी मैदानी करमचारियों को दे दिये गए हैं। और समझ पुलिस कर्मी उस तोर पे पालन करें और साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग के जो एड्वाइजरी और नियम बताये गए हैं। उनका भी पूरी तरह से पालन हो जिसमें दो व्यक्तियों के मद्द की आवश्यक दूरी को बनाये रखना बहुत जरूरी है ताकि कोरोना वाइरस के प्रभाव को ज पूरी संजीदगी के साथ और मुस्तेदी के साथ आपकी सुरक्षा के लिए हमेशा आपकी सेवा में उपलब्द रहेगी। धन्यवाद। प्रणाइरस के मद्द के लूरी नहीं जरूरी के साथ ऑड़ खवाद। झाल बनाये रहे ताकिक बटनाइरस के साथ शोर्णा आपकी साथ 5-1.